हलो फ्रेंड्स आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आज हम करने वाले हें हिंदी की अभ्यास पुस्तिका। तो आज अटकर हमारी अभ्यास पुस्तिका। नीचे लिखेंगें शब्दों में से संग्या सब्ध छाठकर लिखें। हमें यहां को शब्द दिये गए हैं, उनमें से हमें संग्या सब्द चाट कर लिखने हैं, संग्या आप सभी जानते हैं, संग्या किसे कहते हैं, किसी वस्तु के नाम को, किसी इस्थान के नाम को, या किसी व्यक्ति के नाम को हम क्या कहते हैं, संग्या कहते हैं, तो देखिए, अच्छा राम मोटा तो यहाँ पर संग्या क्या है राम किसी व्यक्ति का नाम है तो राम यहाँ पर क्या है संग्या है ताजमहल छोटा शफेद यहाँ पर संग्या सब्द क्या है ताजमहल क्योंकि ताजमहल क्या है किसी इस्थान का नाम है इसलिए संया है भूर्वड़ा बैग तो यहाँ पर बैग क्या है किसी वस्तु का नाम है तो बैग यहाँ P Sंग्या है लंबा हाथ region तो यहाँ पे संग्या सब्द है हाथ, मुह, बड़ा, गो, तो यहाँ पे संग्या सब्द है मुह, हमारा दूसरा कुश्चिन है, पहला वर्ड हटाकर नए सब्द बनाएगे, हमें उस शब्द दिये गए हैं, उनमें से हमें उनका पहला वर्ड हटाकर नए सब्द बनाने है स तो इसका पहला word है सु, इसको हम अठा के सब्द बनाएंगे, तो नय सब्द बना नाता, बुलाई, पहला सब्द हम अठाएंगे, तो नय सब्द है ळाई, निकाल, तो नी हम अठा दिंगे, काल. उपर पहला सब्द O हम हटा देंगे पर भोजन पहला सब्द यहाँ पर क्या है भो भो को हम हटाएंगे तो नया सब्द बना जन बजाता इसमें से हम भो को हटाएंगे नया सब्द है जाता हमारा अगला कुशिन है नीचे लिखे शबनों का बहुवचन रूब लिखे हमें बहुवचन बनाने है वचन कितने होते हैं एक वचन और बहुवचन दो होते हैं एक वचन जिसमें हम किसी एक चीज की बात करते हैं वो क्या है? एक वचन है अगर एक से ज्यादा है तो बहुवचन है तो आख only एक आख की बात कर रहे है तो आख क्या है एक वचन अगर दो है या दो से ज़्यादा है तो बहुवचन आख है बहुवचन पुस्तक केवल एक पुस्तक है बहुत सारी पुस्तके होंगी तो पुस्तक है क्या है बहुवचन, सडक, एक वचन, सडक, बहुवचन, रुपिया, एक वचन, रुपिये, बहुवचन, गोड़ा, एक वचन, गोड़े, बहुवचन, कपड़ा, एक कपड़ा, एक वचन, कपड़े, बहुवचन, कन्या, एक कन्या है, तो एक वचन, बहुच सारी है, कन्या तो यहाँ पर कन्याय क्या हो गई बहुवचन, सेना, सेनाय, बहुवचन, नदी, नदिया, बहुवचन, नदी, एक वचन, डाली, डालिया, बहुवचन, नारी, एक नारी है, एक वचन, बहुवचन, नारिया, बहुवचन, ओके,